दोस्तो समुद्र की गहराईयों को आज तक कोई नहीं जान पाया समुद्र की गहराईयों में असंक्या जीव मौजूद है जिन में कई जीव कापी खतरनाक भी है और कई जीव छोटे है लेकिन दिखने में कापी आकरशक लगते है जिनमें छोटी छोटी मचलियों भी मौजूद है कई मचलियों इतनी rare है कि आज तक उनकी खोज भी नई हुई तो दोस्तो आईए जानते हैं इस कमाल के वीडियो में हम कुछ rare और आकरसीत मचलियों के बारे में जिन ये शायद आपने पहले कभी देखी होगी तो दोस्तो वीडियो को बीना स्कीप करे हुए end तक बने रहे साथ में आप नए वीवर है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना कॉफिन फिश दोस्तो अभी हम जिस मसली के बारे में बात कर रहे है ये मसली दिखले में बिलकुल गोल मटल होती है उनकी बोडी काटों से बरी हुई नजर आती है मानो किसी ने उनकी बोडी पे काटे बिछाए हो ये मसली हमें ऑस्टेलियन दक्षिनी या पूर्वय स्पैसिबिक समुद्र की गहराईयों में पाई जाती है ये मसली 50 से लेकर 300 फिट की गहराईयों में पाई जाती है ये मसली 22 सेंटिमीटर तक बढ़ सकती है उनमें एक अनोखी खूबिया भी होती है ये मसली अपने गिल्स में एक बार में इतना पानी खटा कर लेती है जो कौफिन फिश को करीब 3-4 मिनिट की ओक्सिजन की कमी को पूरी करते है ये कला सिकारियों से बचने के लिए इस्तमाल करते है ताकि सिकारियों से छिपने में मदद हो सके सी बनी दोस्तो अभी हम जिस मसली के बारे में बात कर रहे है ये मसली बिल्कुल खरगोश की तरह दिखती को मिलती है उनके दोकान बिल्कुल खरगोश की तरह ही नजर आते है ये मसली कई तरह के रंगों में दिखने को मिल जाती है ये मसली खरगोश की तरह मासूम, क्योट और प्यारी दिखने वाली मसली अकसर सिकारी जिवों के नजर उन पर बनी रहती है ये मसली के अंदर एक खतरनाक जहर भी मौजूद होता है जो सिकारी जानवर के लिए बेहत खतरनाक शाबित होती है ओरंडा गोल्ड फिश यह मसली दिखने में इतनी कमाल के लगती है कि हर कोई उसे सुने का मर कर लेता है यही वज़ा से लोग उन्हें अपने घरों में एक्विरियम में पेट बना के पालते है यह मसली दिखने में इतनी आकरशक लगती है और इतनी शांत मिजाजकी भी होती है यह मसली अलग-अलग color और pattern में मिल जाती है यह मसली अक्सर 15 साल तक जिन्दा रशकती है पैरोट फिश यह मसली काफी कम दिखने को मिलती है यह अक्सर और श्रेलियन समोंदर के आसपास दिखने को मिल जाती है यह मसली तोते की तरह दिखने वाली मसली का कलर गहरा और चमकिला होता है यह मसली दिखने में लंबी होती है उनके मुह में नखिले दाथ भी होते है जो कि उन्हें पत्थर वल लगी सिवाल को निकालने में और खाने में इस्तमाल करते है यह मसली की आखे लाल और बॉडी काफी डरावनी लगती है वह अस्ट्रिलियन फिशर में ने उन्हें चारा डालकर पकड़ ले थी जबकि उन्हें मालूम पड़ा कि यह मसली काफी रेर दिखने को मिलती है तो उन्होंने यह मसली को फोटा लेकर उन्हें शमुद्र में दन्यवार